बच्चे हैं जो ये बता सकते हैं इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस में, इंटरफेरेंस में है ना बेटा, इंटरफेरेंस में आपका इंटेंसिटी का फॉर्मूला होता है I one I two, two under root I one under root I two cos of delta phi होता है। प्यारे बच्चों जरा बताइएगा मैक्सिमम इंटेंसिटी कितनी होती है? I one I two, two under root I one I two. बेटा ये इक्वेशन नंबर वन। कितने बच्चे बताएँगे मिनिमम इंटेंसिटी की वैल्यू? मिनिमम इंटेंसिटी की वैल्यू बेटा, मिनिमम इंटेंसिटी की वैल्यू, तो मिनिमम इंटेंसिटी निकालेंगे तो I one I two minus two under root I one I two की वैल्यू बताइएगा नंबर टू। जरा मुझे एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन बताइएगा क्या होगा, what is I maximum plus I minimum की वैल्यू कितनी होगी, जरा बताइए क्या होगा। टाइप करो, टाइप करो I maximum I minimum. Shashank Gupta, Shaista, Shagufta, बताओ बेटा, टाइप करो जल्दी से, टाइप करो बेटा, टाइप करो, इसकी वैल्यू कितनी होगी। यस बेटा टाइप करिएगा। अनुज, अनुज बेटा बताओ, यस यस बेटा मैक्सिमम, यस बेटा बताओ क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी। सबसे पहले इसकी वैल्यू निकालेंगे। गुड बेटा गुड, इनको ऐड करेंगे, ये कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास ये वाली वैल्यू आ जाएगी। और हम लोग जब बेटा इसको निकालेंगे तो बेटा कितनी वैल्यू आ जाएगी, निकाल के देखो, two I one plus I two करेंगे सॉल्व हम लोग, है ना बेटा, कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे। चलो अब बताओ इसके बाद क्या हो जाएगा, I maximum minus I minimum की वैल्यू बताएँगे कितना आएगा। चलो टाइप करो I maximum minus I minimum की वैल्यू। हिमांशु, यस, ब्रजेश, उन्नति, वैभवी बताओ बेटा, अतुल तिवारी बताओ, I maximum minus I minimum बताइए। महमूद आजम, यस बता दीजिए सर, मैंने बता दिया। इनको इनको ऐड करेंगे, I one I two add हो जाएगा, माइनस करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, फोर आ जाएगा, under root I one under root I two हो जाएगा। ये इक्वेशन वन हो जाएगी, ये इक्वेशन टू हो जाएगी। और करना क्या होगा सारे बच्चे देखेंगे क्या करना होगा, थोड़ा सा इसको ऊपर ले जाएँगे और बेटा यहाँ पे हम लोग I maximum minus I minimum divided by I maximum minus plus I minimum. ये मैं चाहता हूँ कि सभी बच्चे लर्न कर लो, तीन बार, ये दो बार तो आ चुका है एग्जाम में। सभी बच्चे लर्न कर लीजिए, सारे मेरे फ्यूचर डॉक्टर्स सभी इसको लर्न कर लीजिएगा। ये फॉर्मूला क्वेश्चन है अपने आप में, ये अपने आप में क्वेश्चन है बहुत ही। एक आपकी वेव दी गई है y1 one equal to A sine omega t minus k x दी गई है, y2 इक्वल टू दी गई है under root A, under root, under root A sine, और बेटा आपको दिया है omega t minus k x दिया है। क्या ये वेव इंटरफियर करेंगी? क्या ये वेव इंटरफेरेंस देंगी? जरा टाइप करिएगा, इंटरफेरेंस देंगी या नहीं, इंटरफियर करेंगी या नहीं? क्या ये वेव आपकी इंटरफियर करेंगी या नहीं, इंटरफियर देंगी कि नहीं देंगी, इंटरफेरेंस देंगी कि नहीं देंगी? बताओ आंसर क्या होगा बच्चों? क्या ये दोनों वेव इंटरफियर कर सकती हैं? इंटरफेरेंस के लिए शर्त होती है पहली, फ्रीक्वेंसी शुड बी इक्वल, है नहीं है? है, ओके है। क्या डायरेक्शन ऑफ वेव हमारी सेम है? नहीं बच्चे, ये प्लस एक्स की ओर, ये माइनस एक्स की ओर, तो नहीं होगा, है ना। इसका मतलब इंटरफेरेंस नहीं होगा, इसका मतलब इंटरफेरेंस नहीं होगा, डायरेक्शन बराबर नहीं है।